क्या आप भी अपने फेसबुक पेज में वीडियो अपलोड करते हैं और आपने फेसबुक मोनेटाइजेशन क्राइटेरिया का किसी भी स्टेप को कंप्लीट कर लिया है, जैसे स्टार का या सब्सक्रिप्शन का, इन का, इनमें से किसी भी क्राइटेरिया को आपने कंप्लीट कर लिया है तो आपको पे आउट अकाउंट बनाने का ऑप्शन आ रहा होगा, Payout Account Setup करने का ऑप्शन आ रहा होगा। तो इसको आप कैसे कर सकते हैं और ये क्या है? तो फेसबुक से अर्निंग करने के लिए आपको सबसे पहले Payout अकाउंट बनाना होता है और उसी में आपका पैसा आता है। जैसे आप यूट्यूब में गूगल एडसेंस का अकाउंट बनाते हैं और उससे पैसा आता है, उसी टाइप से आपको इसमें Payout अकाउंट बनाना होगा। इसमें आपको अपना बैंक डिटेल्स ऐड करना होगा। तो आप कैसे अपना Payout Account Setup कर सकते हैं पूरा डिटेल बताने वाला हूं और आप लोगों को करके दिखाने वाला हूं। तो चलिए अपने मोबाइल का स्क्रीन को ओपन करते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं आप कैसे कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने अपना फ़ोन ओपन कर लिया दोस्तों। अब सिंपली मैं अपने फेसबुक को ओपन कर लेता हूँ। फेसबुक को मैं जैसे ही ओपन करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मेरा प्रोफाइल है। प्रोफाइल से मैं अपने पेज में आ जाता हूँ, स्विच कर लेता हूँ जिस पेज में मुझे Payout अकाउंट का सेटअप करना है। तो सिंपली मैं अपने पेज में आ जाता हूं। तो मुझे इस वाले tech helper vikash वाले फेसबुक पेज में Payout Account Setup करना है, तो सिंपली इस पर क्लिक करता हूं। इस पर मैं जैसे ही क्लिक करता हूं तो मेरा फेसबुक पेज ओपन हो चुका है। अब सिंपली मैं यहाँ पे डैशबोर्ड पे आता हूँ। तो डैशबोर्ड पे मैं जैसे ही आता हूँ दोस्तों तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मोनेटाइजेशन का ऑप्शन दिख रहा है, Payouts का ऑप्शन दिख रहा है, पेज रिकमेंडेशन का ऑप्शन दिख रहा है। तो यहाँ से आप कहीं से भी Payout Account Setup कर सकते हैं। जैसे Payout वाले पे मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एड टैक्स इन्फॉर्मेशन का ऑप्शन आ रहा है और इस पर क्लिक करके आप कर सकते हैं। अगर आप में Payout का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आप मोनेटाइजेशन वाले पे भी क्लिक करके यहाँ से सेटअप कर सकते हैं। जैसे आप ये देख सकते हैं setup your payout account to get paid का ऑप्शन आ रहा है, अर्निंग्स नेक्स्ट Payout, यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टार्स का ऑप्शन आ चुका है और यहाँ पे सब्सक्रिप्शन सेटअप का ऑप्शन आ रहा है। तो आप सेटअप पे क्लिक करेंगे तब भी आपका Payout अकाउंट बनेगा, आप Payouts पे जाके क्लिक करेंगे तब भी आपका बनेगा और सेटअप Payout अकाउंट पे क्लिक करेंगे तब भी आपका Payout अकाउंट बनेगा। तो सिंपली मैं सेटअप Payout अकाउंट पे क्लिक करता हूं दोस्तों। इस पे मैंने जैसे ही क्लिक किया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ रहा है, let's start with the basic. तो सिंपली आपको यहाँ पे लीगल फर्स्ट नेम डालना है दोस्तों। आपको अपना ओरिजिनल नेम डालना है जो आपके आईडी में है, आधार कार्ड में है, पैन कार्ड में है, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप अपने प्रोफाइल का नेम डाल दें या फिर फेसबुक पेज का नेम डाल दें, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। आपको अपना लीगल नेम डालना है। जैसे मेरा नाम है विकास, लास्ट नेम डालना है कुमार, ठीक है। आपको अपने यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालना है जो आपके पैन कार्ड में है, आधार कार्ड में है, वो डेट ऑफ बर्थ आपको डालना है। और यहाँ से अपना कंट्री सेलेक्ट करना है। कंट्री सेलेक्ट करने के बाद सिंपली आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो कुछ इस टाइप का इंटरफेस आएगा। कंट्री सिंपली आपको इंडिया चूज करना है और यहाँ से बिजनेस टाइप में सिंपली आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है इंडिविजुअल, ठीक है। इंडिविजुअल आप जैसे ही सेलेक्ट करेंगे तो नेक्स्ट का ऑप्शन आ जाएगा। सिंपली आपको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट आप जैसे ही करेंगे तो कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, इंटर योर इन्फॉर्मेशन का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लीगल फर्स्ट नेम आ रहा है लिखा हुआ, विकास, लीगल लास्ट नेम यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ का ऑप्शन आ रहा है तो डेट ऑफ बर्थ जो आपका आईडी में है वो डालना है। अब आपको यहाँ से प्राइमरी एड्रेस डालना है। तो प्राइमरी एड्रेस जो आपके आईडी में है दोस्तों, आधार कार्ड में है, पैन कार्ड में है, वो प्राइमरी एड्रेस आप सिंपली यहाँ पे ऐड कर लें, ठीक है। तो यहाँ पे मैं जल्दी से ऐड कर लेता हूँ।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों लीगल फर्स्ट नेम में विकास, लीगल लास्ट नेम में कुमार और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ में मैंने अपना डेट ऑफ बर्थ डाल लिया जो कि मेरे आईडी में है, आधार कार्ड में है, पैन कार्ड में है। अब प्राइमरी एड्रेस में सिंपली आपको अपना एड्रेस डाल लेना है जो आपके आईडी में है, आधार कार्ड में, पैन कार्ड में जो भी एड्रेस है वो वाला एड्रेस आप डाल लें। सिटी में आपका जो सिटी है वो यहाँ से डाल लें। अब यहाँ पे स्टेट आपका जो है स्टेट डाल लें। मैं बिहार से हूँ तो यहाँ से बिहार मैंने चूज किया। अपना पोस्टल कोड यहाँ पे डाल लिया। अपना फ़ोन नंबर आप डाल लें, ठीक है, जो फ़ोन आप यूज करते हैं वो फ़ोन नंबर डाल लें। अब यहाँ पे आपको अपना ईमेल डालना है, ईमेल आईडी मैंने डाल दिया है। अब यहाँ पे सिंपली आपको अपना पैन डालना है, तो यहाँ पे अपना पैन नंबर डाल लिया मैंने। पैन नंबर नेसेसरी है दोस्तों, तभी आपका होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने अपना पैन नंबर डाल दिया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों रजिस्ट्रेशन नंबर का, जीएसटी नंबर का ऑप्शन आ रहा है। तो आप कहाँ से लाएंगे जीएसटी नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर, तो ये ऑप्शनल है दोस्तों। तो सिंपली आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, यहाँ पे सिंपली क्लिक कर देना है चेक मार्क वाले पे। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं by checking the box I certify that the tax identification number entered in this to complete payment और द बेनिफिशियल ओनर। ऐसे मोर करके आप चाहें तो पढ़ भी सकते हैं। तो यहाँ से सिंपली एक बार फिर से आप चेक कर लें अपना legal first name, legal last name, date of birth, primary address, city, state, zip code मतलब वही pin code, phone number, email ID और अपना पैन नंबर। तो यहाँ से सब कुछ मैंने फिल कर लिया दोस्तों अच्छे से, अपना जो भी आईडी में था सब कुछ अच्छे से फिल कर लिया। अब सिंपली मैं नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। नेक्स्ट पे मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लोडिंग हो रहा है। तो नेक्स्ट मैंने जैसे किया दोस्तों तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक स्टेप आगे और बढ़ चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं are I choose how you would like to get paid, ठीक है। तो आप किस टाइप से अपना पेमेंट लेना चाहते हैं, बैंक ट्रांसफ़र से लेना चाहते हैं, वायर ट्रांसफ़र से लेना चाहते हैं या फिर लिंक your PayPal account से लेना चाहते हैं। आपके पास तीन ऑप्शन आता है दोस्तों। आप चाहें तो आप डायरेक्ट अपने बैंक अकाउंट में ले सकते हैं। अगर आपका पच्चीस डॉलर कंप्लीट हो जाता है तो आप डायरेक्ट अपने बैंक अकाउंट में ले सकते हैं और ये दो तीन दिन में आ जाएगा। आप चाहें तो वायर ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं, इसमें आपको हंड्रेड डॉलर कंप्लीट करना होगा तब आपका अकाउंट में पैसा आएगा, वो भी सात से दस दिन में। और यहाँ पे आप चाहें तो अपना लिंक योर पेपल अकाउंट कर सकते हैं, अपना पेपल अकाउंट जो है आपके पास वो लिंक कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सबसे आपको दूर रहना है दोस्तों मेरे ख्याल से। अगर आपके पास बैंक अकाउंट है तो सिंपली आपको बैंक ट्रांसफ़र पे क्लिक करना है दोस्तों। बैंक ट्रांसफ़र पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ इस टाइप का ऑप्शन आ जाएगा। अब आपको यहाँ पे अपना बैंक अकाउंट डिटेल फिल करना है, ठीक है। तो यहाँ पे बैंकिंग कंट्री आप देख सकते हैं ऑलरेडी ले चुका है India, bank account currency INR, India का आईएनआर ही होता है। अब यहाँ पे आपको लीगल फर्स्ट नेम देना है, जो भी आप बैंक अकाउंट देना चाहते हैं, बैंक अकाउंट के पासबुक में जो भी नेम है जिसका भी आप बैंक अकाउंट इसमें ऐड करने वाले हैं उसका आप लीगल फर्स्ट नेम दीजिएगा, लीगल लास्ट नेम दीजिएगा, आईएफएससी कोड दीजिएगा और बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पे ऐड कीजिएगा। तो सिंपली मैं जल्दी जल्दी से कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों मैंने अपना बैंक अकाउंट डिटेल्स डाल लिया है, अपना बैंक अकाउंट का आईएफएससी कोड डाल लिया है, बैंक अकाउंट नंबर डाल लिया। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं लिंक पे आउट मेथड का ऑप्शन आ रहा है जो कि हाईलाइट हो चुका है। तो सिंपली मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे जैसे मैं क्लिक करता हूँ दोस्तों तो लोडिंग हो रहा है। लोडिंग होने के बाद देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों ये कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे टैक्स वेरिफिकेशन का ऑप्शन आ रहा है, एड टैक्स इन्फो का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है।
तो इस पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपको किसी ब्राउज़र पे ले जाएगा और ये यहाँ से नहीं होगा। तो यहाँ पे अब आपका Payout अकाउंट सेटअप हो चुका है दोस्तों, बन चुका है। यहाँ पे लास्ट जो ऑप्शन है वो है टैक्स वेरिफिकेशन का, जो कि यहाँ से नहीं होगा। तो यहाँ से नहीं होगा, सिंपली मैं इस पर क्लिक करता हूँ एड टैक्स इन्फो पे, देखते हैं क्या होता है। एड टैक्स इन्फो पे मैंने जैसे ही क्लिक किया दोस्तों तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ भी अभी शो नहीं कर रहा है, ये डायरेक्ट किसी ब्राउज़र में ले जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं टैक्स से कनेक्ट होने के लिए अपना फेसबुक खाते में लॉगिन करें और यहाँ पे कुछ इस टाइप का ऑप्शन आ जा रहा है। आपके अकाउंट को सुरक्षित रखने के लिए किसी एम्बेड किए गए ब्राउज़र से लॉगिन करने की सुविधा बंद कर दी गई है। जारी रखने के लिए अपने डिवाइस पर फेसबुक ऐप डाउनलोड करके उसमें लॉगिन करें और फिर कोशिश करें। तो यहाँ तक जो काम था दोस्तों वो कंप्लीट हो चुका है। अब ये जो ऑप्शन आ रहा है, ठीक है, इसको आप कैसे हटा सकते हैं, इसको कैसे कंप्लीट कर सकते हैं। सिंपली मैं अपने फेसबुक को क्रोम ब्राउज़र में ओपन कर लेता हूं। तो यहाँ से मैं अपने क्रोम को ओपन कर लेता हूं और इन्हें अपने फेसबुक पेज को क्रोम ब्राउज़र में ओपन करके रखा है। तो सिंपली अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है दोस्तों मोनेटाइजेशन का, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है पे आउट्स का, इस पर आपको क्लिक करना है। मैं क्लिक करता हूँ अपने पे आउट पर, ठीक है। यहाँ पे मैं अपने पे आउट अकाउंट पे गया दोस्तों, तो यहाँ पे कुछ इस टाइप का ऑप्शन आ जा रहा है, your tax info to get paid. अगर यहाँ से आप करते हैं जाके तो यहाँ से आपका नहीं होगा। जैसे ही आप नेक्स्ट करेंगे, कंफर्म योर पेमेंट पे आप क्लिक करेंगे तो आपको बैक बार बार सेंड कर दिया जाएगा। ठीक, यहाँ से आपको नहीं करना है, सिंपली आपको सेटिंग्स वाले पे क्लिक करना है। सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं टैक्स इन्फॉर्मेशन का ऑप्शन आ रहा है, add tax info to get paid का, टैक्स इन्फो रिक्वायर्ड का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। तो सिंपली आपको यहाँ पे एड वाले पे क्लिक करना है। एड वाले पे आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा दोस्तों। आपका जो फेसबुक पेज लॉगिन होगा, अब आपको कंटिन्यू एज आपको प्रोफाइल में करना होगा, ठीक है। अब आपको अपने प्रोफाइल में जाके लॉगिन करना होगा, तो कंटिन्यू एज विकास में कर देता हूँ, तो अब मेरा स्विच हो जाएगा प्रोफाइल, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लोडिंग हो रहा है। अब इसको हम स्विच होने देते हैं, उसके बाद वहाँ से आप इसको कर सकते हैं। अगर आप चाह रहे हैं कि वहाँ से कर लेंगे तो नहीं होगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ गया। तो यहाँ पे टैक्स इन्फॉर्मेशन गेट स्टार्टेड का ऑप्शन आ रहा है, what is your tax classification. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं विजुअल जो कि पहले से सेलेक्ट था, are you a US citizen, US permanent resident, क्या आप यूएस के रहने वाले हैं, यूएस सिटीजन है तो नो करना है। नो आप जैसे ही करेंगे तो एक और ऑप्शन आपके पास आ जाएगा, are you acting as an intermediary agent. तो यहाँ पे सिंपली आपको नो करना है, ठीक है। नो आप जैसे ही करेंगे तो यहाँ पे आपको नेक्स्ट का ऑप्शन आ जाएगा, तो नेक्स्ट वाले पे आपको क्लिक कर देना है। नेक्स्ट वाले पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो enter name and tax payer identification number का ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नेम जो मेरा है वो फुल नेम यहाँ पे शो कर रहा है और कंट्री सिटीजनशिप आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। तो सिंपली मैं इंडिया सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ से मैंने इंडिया सेलेक्ट कर लिया है दोस्तों। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं टैक्स पेयर आइडेंटिफिकेशन नंबर का ऑप्शन आ रहा है, TIN number I have a non U S TIN, और सिंपली आपको यहाँ पे अपना पैन नंबर डाल देना है, ठीक है। पैन नंबर डालने के बाद सिंपली नेक्स्ट कर देता हूँ। नेक्स्ट पे मैं जैसे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ रहा है। Country, address, address line to city, ये सब यहाँ पे शो हो रहा है, ठीक है। तो सिंपली यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ गया टैक्स इन्फॉर्मेशन का, एड योर मेलिंग एड्रेस का, तो सेम एज परमानेंट एड्रेस आपको रहने देना है और सिंपली नेक्स्ट कर देना है। पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं provide additional details relating to your services का ऑप्शन आ रहा है। Location of where services are और will be physically perform, तो zero percent of service will be physically perform inside the United State. तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ से सिंपली नेक्स्ट कर देना है, ठीक है। नेक्स्ट आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, आप चाहे तो सब पढ़ सकते हैं। यहाँ पे कुछ इस टाइप का ऑप्शन आ रहा है, डब्ल्यू एट बेन फॉर्म जो है वो पूरा यहाँ पे शो कर रहा है। तो यहाँ पे I certify that I have capacity to sign for the person identified on line first of this form, ठीक है। तो सिग्नेचर आपको यहाँ पे करना है, आपको फुल नेम आपको ऐड कर देना है, जो भी आपका नेम हो। तो सिंपली मैं यहाँ से अपना नेम दे देता हूँ, यहाँ से अपना मैंने नेम दे दिया। उसके बाद यहाँ पे ऐड जो डेट है ऑटोमेटिक यहाँ से सिलेक्ट हो जाता है, जो आज का डेट रहेगा। आप सिंपली यहाँ पे आप चाहें तो इसको मॉडिफाई भी कर सकते हैं। You can modify the date to a day before और after to fit your time zone, ठीक है। तो सिंपली मैं यहाँ से नेक्स्ट कर देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, मेरा जो टैक्स आइडेंटिटी वेरिफिकेशन का ऑप्शन है वो पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे रिव्यू एंड सबमिट का ऑप्शन आ रहा है, तो आप इस फॉर्म को पढ़ सकते हैं, जो भी आपको पढ़ना है, ठीक है। आप देख सकते हैं, एक बार रिव्यू कर सकते हैं, चेक कर सकते हैं। और यहाँ पे सिंपली सबमिट फॉर्म का ऑप्शन आ रहा है, तो सिंपली आपको सबमिट वाले पे क्लिक कर देना है। सबमिट वाले पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ इस टाइप का इंटरफेस आएगा, लोडिंग होगा, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं United States your tax information is complete. तो यहाँ पे ये सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुका है दोस्तों। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा पैन नंबर, एड्रेस सब कुछ शो कर रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, मेरा जो टैक्स इन्फॉर्मेशन है, टैक्स आइडेंटिटी वेरिफिकेशन है, वो कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे get your tax documents electronically का ऑप्शन आ रहा है। सिंपली आपको चेक मार्क वाले ऑप्शन पे क्लिक रहने देना और डन वाले पे क्लिक कर देना। डन वाले पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये टैब आपको आपके बिजनेस सूट पे पहुँचा देगा, ठीक है। तो यहाँ से अब सिंपली आपको बैक हो जाना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, मैंने जैसे उसको कंप्लीट किया, टैक्स फॉर्म को फिल किया, टैक्स इन्फॉर्मेशन वेरिफिकेशन को कंप्लीट किया। यहाँ पे आप देख सकते हैं W eight for services tax information verified हो चुका है, जो कि सक्सेसफुल हो चुका है। यहाँ पे तुरंत ही वेरीफाइड हो जाता है दोस्तों। तो कुछ इस टाइप से आप बिल्कुल आसानी से अपने टैक्स इन्फॉर्मेशन वेरिफिकेशन को कर सकते हैं और बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। आप अपने फ़ोन में ही इसको कर सकते हैं। अब आपके फेसबुक पेज में या तो फिर आपके प्रोफाइल में एंड टैक्स इन्फो का ऑप्शन नहीं आएगा, वो आपका जो प्रॉब्लम था वो पूरा क्लियर हो चुका है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को में प्रेस कर दीजिए।
अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए।
Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट।
Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।